आईयो बैनो आईये ेस्टो आईये ॆपके बीच आए हैं है वे लेगा जमुरे ओ जमुरे यह भीड कैसी है यह भीड नहीं है उस्टार यह तो देश भक्तों की छागनी है देशभक्त वो क्या होता है सालों बीद गए नामी नहीं सुना होता है उस्ताज देशभक्त होता है कहीं थोड़ा होता है कहीं जादा होता है थोड़ा जादा मतलब थोड़ा जादा मतलब उस्ताज नमक बराबर हो तो भी चलेगा तू तो बड़ा समझदार है जमूरे जिसने देश का नमक खाया है उसमें नमक बराबर देश बक्ती तो होनी ही चाहिए हाँ उस्ताद और नमक याने स्वाबिमान वह न जिसको निजगोरव तथा निजदेश का अभिमान है बस बस समझ गया मैं तो रोज नमकीन खाता हूँ सोबा चाय के साथ और शाम को तो मैं में अरे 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 अस्तार ये वो नमक नहीं है ये नमक तो किताबों में मिलता है केमपसों में मिलता है इनिवर्सिटीज में मिलता है और जहां नहीं मिलता वहां सब खारा हो जाता है आयोडाइज नमक है कह रहे हैं और कहीं कहीं तो जादा हो जाता है ये नमक और जहाँ जादा हो जाता है वहाँ तो पच्चता ही नहीं है सब खारा हो जाता है अपने अलग-अलग मत अलग-अलग बात बना लेते हैं लोग जैसे समाजवाद जैसे ब्रहमाणवाद जैसे मनुवाद दलितवाद जैसे छेत् युआन मत और बाद बाद और मत बनाते बनाते मत वाले हो जाते हैं साले मत वाले सवासो करोण की इस भीड में सच्चा देश्बक कहा मिलेगा रे दिल्ली की सत्था में, यूपी में, कलकत्ता में, मंबई में, जबलपुर के भीया में, गीत में, सवया में या जुमूरीत अलईया आप सुन रहे हैं विवित भार्ती ये हैं अमन के समय की अमीन सियानी की बिना का गीत माला आप सुन रहे हैं विवित बार्ती बोजी बाहियों को नमश्कर अब आप सुनिए कारिकरम जये माला आप सुन रहे हैं विवित बार्ती पाकिस्तन हाई हाई पाकिस्तन हाई हाई अब आप सुनिए गीत देशबक्ती के जैसा समय वैसा गीत गाता है ये बारत देशबक्ती का कोई पहमाना है क्या? नहीं उस्ताथ देशबक्ती का कोई पहमाना नहीं है आजकल तो देश दरोईयों के साथ घूमने वाले भी देशबक्त का लेबन लगा कर घूम रहे है देशबफ सच्चा देशबब कहीं भी हो सकता है हो सकता है यही हो पुल पेंट में या फिर चैटि में ये भी हो सकता है करोड़ना ना चाहता हूं चलो भाई मैं भी चलता हूं एक से बले दो एक से बले सवा सौ करोड अरे भाई ठीक हुआ तुम हागे वरना कीवी पर चर्चा चल रही है देश जानना चाहता है कि फूल तोड़ने वाला सीच चराने वाला देश पर कभ से कहराने लगा लगा कर पता करना चाहिए ऐसे राष्टवादी विचार भारत माता को फूल चाहाना इतने देश के धर्म निर्पेच धाचे पर क्या प्रभाव पड़ेगा एक तरीका है मैं अपनी टोपी लगा लेता हूँ अब ये प्रश्न ही खत्म तीवी में टी आरपी का महत्व ही खत्म हो जाएगा मेरे टोपी लगाने से तुम कौन हो? मैं बहरत की सेवा कलम से करता हूँ मैं उधारवादी प्रगतिवादी लेका कूँ तुम प्रगतिवात कैसे हुए, तुम कथर कदम ताल कर रहे हो, तुम ये छोड़ो, तुम नहीं समझोगे, उस और मत जाना है, वरना मैं तुमारे मेरे दिल लिखूँगा, हम कॉलम लिखते हैं, हम विचारदार बनाते हैं, पर मैं बात मा के सम्मान के लिए जा रहा हूं, तुम पीट पीचे किये हो, गवार हो, बिलकुल गवार, कबीर का तुल्ची का रसकान का है, इल का नाम दो रहे हो, उस और, उस तरफ उस दिशा में नयापन है, संभरांत है, पुरुसकार है, अकैदमित पुरुसकार है, नह नह चेहरे है, स्मेडल है, सेक्रिलरिजम है, अधर्म पेखता है, भारत माता को पीट दिखाना, तुम दोने उदर जाओगे, तो हम तुमारा विरोध करेंगी, हमारे नेता, हमारे चात्र, हमारा संगटन, अंतर राष्टे इस तर तक विरोध करेंगी, हमारी लॉबी है, सरकार मर अपने विचार दोपेंगे, फाग ल करेंगे, सबसे जदा तेरी कलब को सहा है, तेरी जवाट को सहा है, अरे, तो अपने आपको प्रगितिशील कहता है, भारत माता को दीन दिखाता है, और अपने आपको प्रगितिशील कहता है, अपनी क्लासों में करो, अपनी यूनिवर्स सिटीज में करो, यह हमारे रुको भापी खूल से लाल है तो वही है ना जो नक्तली से यार करता है और छात्रों को बरगलाता है यह केंपस ही नहीं यह इनिवर्सिटीज ही नहीं पुरी धर्दी को लाल कर देंगे हम अरे जहां पैदा हुआ चीन में रूस में वहां कितना बचा है रे यह लाल पीका पड़ ग सबी रंगों को अपने अंदर समाहित लेता है तो क्या हमारे रंगों हमारे लाल को भुटने दे तुम्हारे सबेद में भुट रहा है मेरा लाल हमारे विचारों की अभी व्यक्ति अरे खाब विचारों की अभी व्यक्ति तो मैं तुमने दिसंबर पत्रा में योग सड़ी भाजी लाल भाजी लाल भाजी ले लो लाल भाजी दो रोपे में खून बढ़ाने वाली लाल भाजी अरे खून बढ़ाने वाली नहीं खून खराबा बढ़ाने वाली लाल भाजी है ये ये पप्पू ये पप्पू सुधर जा रहे दिख तेरे काड़निक फूलांस से और गिर गया अब ये कौन आया अधर इंडिया कौन है आप हम सेकुलर है सेकुलर मतलब परिस्थिती को फाक को राग को दाग को विराग को देश में लगी हुई याग को इस आग को खुद सेवाले सेकुलर अरे ओ इस टोपी को देखा है ना अभी तू भी टोपी लगाता है तू हमको पढ़ाएगा वहां जाकर क्या करेगा वहां तेरा क्या काम है वहां जाकर पूजा करूंगा इबादत करूंगा सेफ लब्दों का फेर है भाई अरे हट अब तू सिखाएगा ह सही हप सकी होता कहայ संद्र तुम्हारा से ग्रुजम तो मैं मुबारक नहीं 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 तुम्हें भी मुबारक होने नहीं देंगे क्योंकि तुम्हारे चेहरे बदलते रहे हैं आनल economics तुम कितने सूखे हो, कितने रसीन हो, कितनी गाठो बरे हो, तुमी ना 10 लाख लोगों को मरवाया है, वो भी अहिसा के नाम पर, मैं भूला नहीं हूं विवाजन, वास को कोई पीता भी नहीं, अरे भाई, तुम्हें कौन पीते, सब 47, और 47 के पहले से निकले हैं, भारत मात को फूल चड़ाने, पर तुम जाने ही नहीं देते हो, वहां पटकने ही नहीं देते हो, अब रोडा मत बनो भी या, मैं जाने दो भारत मात हो फूल चड़ाने, आप तो हाथ के सारे फूल भी सूक गए हैं, लगता है, शीशँ चड़ाना होगा, अपने नहीं, दुष्मनो के शीष चड़ाएंगे मानफ़ता के दुश्मनों के शीष चड़ाएंगे वह देखो नाम है राम भाईया गिल्लों के सर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ध्यारा बस बस दस से जादा से रहाम है राम भाईया करें नाम है कनया यह वही लोग है जो दुरगा मा का अफमान करते हैं और राक्षुसों की मही मा को मंदत करते हैं अरे यह वही लोग है अम्बेटकर की नाम की संस्ता बना कर सम्विदार के जगन अबरादियों की पैरवी करते हैं ना तो मैं भगत सिंग माप करेंगे और ना ही अम्बेटकर बस करो अभी है सा अबना कोई अफजल होगा घर-घर में बत्रा विक्रम है घर-घर में गुरुगूबिंद सिंग घर-घर से निकला भगत सिंग दुस्मन को है पेगाम ये घर घर का बेटा कलाम है बारत मता कीज़े मैं तमाश पीन नहीं हूँ मुझे इशाड़ दो मैं भी आप लोग इस इस्था में जुन्या चाहता हूँ मैं मुक्त दर्शक नहीं हूँ मैं चाहता हूँ कि इस विचार को चारों तरफ पहुचा हूँ एक देश में कितने देश मनाओगे एक केमपस में कितने केमपस मनाओगे मैं चाहता हूँ कि ये बात पूरे देश में पहुचे हमारे देश में अंदर काक्रोष पेदा हुगे हमें उन्हें पकड़ना होगा पुचलना होगा नश्ट करना होगा भारत मतकी जोई भारत मतकी जोई भारत मतकी जोई